Hello everyone, welcome back to Ssc mathon. क्या दिया हुआ है? SSC CGL prelims 2002 में आया था, 2005 में आया था। हालांकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सा क्वेश्चन है, लेकिन बहुत आसान है। देखो ध्यान से, in the new budget the price of kerosene oil rose by 25%, मतलब इंक्रीज हो जाता है बीस पच्चीस परसेंट का। By how much percent must a person reduce his consumption of kerosene oil so that the expenditure on it does not increase? ध्यान से सुनना, अगर प्राइस पहले P1 से प्राइस P2 जा रहा है, ठीक है, तो P1 से P2 जा रहा है 25%, मतलब एक बटा चार, तो प्लस में हो रहा है एक बटा चार हो गया। तो P2 से P1 रिड्यूस करके आना है, तो कितना रिड्यूस करना है सर? प्लस की जगह पे माइनस होगा, नीचे क्या हो जाएगा चार प्लस एक पाँच, ऊपर वाला चेंज नहीं होगा, तो एक बटा पाँच मतलब सर इंटू हंड्रेड करो तो पाँच दूना दस, तो बीस प्रतिशत का रिड्यूस करना पड़ेगा। Option number 1 is the correct answer. अब आपको लगेगा सर ये जो करवा दे रहे हो सर ये थोड़ा सा ट्रिकी प्रोसेस है, लेकिन आप कहीं किसी तरीके से ट्रिक लगा के करवा दे रहे हो। नॉर्मली समझाओ। अब देखो नॉर्मल कैसे समझेंगे। पहले आपको सौ रुपये में सौ मिल रहा था, ठीक है, किसी कारण बस इंक्रीज हो गया प्राइस, तो अभी 125 में मिल रहा है सौ, सौ इंग्रेडिएंट्स मतलब सौ केरोसिन सोचो, ठीक है, सौ केरोसिन सोचो। अब ध्यान से सुनना, S E N E, S E N E, अब ध्यान से सुनना, इस 125 को हम लोग 100 में कन्वर्ट करेंगे तो कितना केरोसिन मिलता है, सौ बटा एक सौ पच्चीस इंटू सौ। देखो सर पच्चीस पाँच हम एक सौ पच्चीस, पच्चीस सौ के सौ, तो कितना होता है पाँच दूना दस, तो चार दूना अस्सी मिलता है। पहले कितना मिल रहा था, 100 मिल रहा था, अभी कितना मिल रहा है, 80 मिल रहा है। तो कितना कंज्यूम, कंजम्पशन रिड्यूस करना पड़ेगा, 20 रिड्यूस करना पड़ेगा। किसके ऊपर, 100 के ऊपर। कितना प्रतिशत, इंटू हंड्रेड, तो करेंगे तो सौ ट्वेंटी परसेंट आ जाएगा। Okay sir, thank you, bye bye, stay tuned for the next class.